को हलो गास व्लिकम बैक टू स्री खान केृसएंढ तो आज की इस वहले वीडियो में हम करने होख कुछ इस तरह की किंग कंसेप्ट की फोटो एडिटिंग नोगे नम proven कि इस तरह की किन बंधने ऐद ही और वीडियो में बहुत लेंगे, पीक्षार टैप के, इसको ओपरेंगे फिर इसको यहां से जो है डॉय टूल पर लेके जाएंगे और इसका जो जब्यूतल से जा रिखर लेंगे, विरिसको यहां से जो बैकग्ग्राउंड है, वो पहले रिमोग करना होगा, पिर इसको यहां से ऐसे बेक्ग्राउंड को रिमूट करेंगे जल्द जल्द से मैं कर लेता वबरना वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा तो मैंने यहां पर कुछ इस तरह से बेक्ग्राउंड एरेज कर लिया है आप इसको अपनी फोन में सिंप्ली सेव कर लेंगे तो यहा से सेव इमेज के उपर क्लिक करके अपने फोन में इसको सेव कर लेते हैं अब जो है हमें यहां से बैट कर लेना है और एक और वेक्ग्राउंड है उसको यहां से उपेन कर लेना है तो इसकाले वेक्ग्राउंड का लिंक भी डेस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वहां से डा पिर इसको यहां से बढ़ा करेंगा इसे और अच्छे से यहां से एड़्जस कर लेंगे नीचे से हो गया है अब बेग्राउंड को मैच करेंगे पीछे की बेग्राउंड से तो यहां से एरेजर पर जाके हार्डनेस को कम करेंगे साइज को बढ़ा लेते हैं फिर यहां से पीछे-पीसे हल्का सा इसे एरेज कर देंगे हो गया इसको यहां से डान करते हैं अब जो है एक बार और एड़ फोटो पर जाएंगे और एक लाइट पींजी का लिंक मैंने डिस्क्रिशन में दिया है उसको भी डाउड़ोड कर लेना उसको यहां से अड़ कर लेंगे फिर इसको यहां के जो है डूब्लिकेट कर लेते पहले फिर दोनों आखों में लगा देंगे यहां पर जो पीछे सेर का बेग्राउंड है उसके दोनों आखों में इसे लगा देना है फिर इसका जो ब्लेंडिंग मोड है लाइट प्रिंजी के ब्लेंडिंग मोड को कर जाएंगे से मूफ डाव मतलब पीछे चला जाएगा तो आ या कि दूसरे बादे को लोगे इसका भी जो बिलेंडिंग मोड है उसको कर देंगे ओगर ले है और इसको इसको भी add कर लेते हैं इसका जो blending mode है उसको change करेंगे इसको कर देंगे screen फिर इसको यहां से इसे बढ़ा कर लेंगे और उपर में इसे लगा लिना है कि अच्छे से adjust करकी यहां पर लगा लेते हैं हो गया अब इस पो यहां से सरे फींजी लग चुगा है अब इसको यहां से अड्ट कर लींग हो गया आप जो है थोड़ा बहुत एड़्जास्मेंट करना होगा तो उसके लिए हम उज़ करेंगे टूल्स का तूल्स पर जाएंगे यहां पर एड़्जास्स के उपर क्लिक करेंगे पहले इसका क्लेरिट्व हलका सा बढ़ा लेते हैं फीछ चलते हैं सब्सक्राइब हलका सा डाउन कर लेते हैं हाइलाइट्स को कम करेंगे ब्राइडनेस कुछ ज़्यादा लग रहा है तो इसको भी कम करेंगे को कॉन्ट्रास्ट को हलका सा बढ़ा लेते हैं कि टेम्पराइचर को भी हलका सा बढ़ा लेते हैं कि सैड़ो को कम करेंगे अब चलते एफेक्ट पर और यहां से सिंप्ल पर जाएंगे और यहां से लो मो एफेक्ट चूज कर लेंगे अब यह मांन को जीरो विगनेट को भी जीरो फेड को बढ़ालते 70% कर देंगे तो यहां पर फोटो हमारा कंप्लीट हो चुका है पूरी तरह से आप जो इसको सिंप्ली सेब कर लेंगे तो यहां से डॉट पर जाएंगे त्री डॉट के उपर क्लिक करेंगे और यहां से सेब इमेज तो आज का वीडियो में इदना ही था आई होप की वीडियो आपको अच्छा लगा होगा फोटो भी कपी अच्छा बनाएं तो वीडियो को इन तक देखने के लिए धन्यवाद और चनल पर अगर नहीं हो तो चनल को सब्सक्राइब कर देना तो जोलो मिलते हैं अगले